Good morning student, R K Vigyan PG महाविद्यालय कालवाड़ की कालवाड़ की ऑनलाइन क्लासेज में आपका स्वागत है। हम लास्ट क्लास में B.Sc फर्स्ट ईयर मैथमेटिक्स में पेपर नंबर थर्ड कौन सा थ्री डी डायमेंशन पढ़ रहे थे। उसके अंदर हम पढ़ रहे थे स्फीयर के बारे में, यूनिट नंबर फर्स्ट स्फीयर के बारे में पढ़ रहे थे। स्फीयर में हमने गोले की स्फीयर की डेफिनेशन, दो डेफिनेशन थी वो पढ़ ली, और गोले के समीकरण के लिए तीन केस थे, case first, case second, case third. Case first में गोले का समीकरण, अभिन्न समीकरण, सेकंड में सरलतम समीकरण और थर्ड में व्यापक समीकरण। व्यापक यानी पूरे लिए सारा जो काम आएगा उसके लिए, वो थर्ड में था, ठीक है, वो हमने कंप्लीट कर लिया था। और व्यापक समीकरण जो कि हमें एक्सरसाइज में काम आएगा उससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन थे, जो एक क्वेश्चन था वो हमने कर लिया था, जिससे हमने क्या कर लिया, व्यापक समीकरण से रेडियस और केंद्रक निकालना सीख लिया था। आज हम उसी क्लास को कंटिन्यू करेंगे और आगे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो इस क्लास में हम स्टार्ट करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। देखो क्वेश्चन देखो क्या है, सेकंड नंबर एग्जांपल देखो, दिख रहा है यहाँ पे क्या कह रहा है, उस गोले का, उस गोले का उस गोले का समीकरण ज्ञात कीजिए, उस गोले का समीकरण ज्ञात कीजिए जो तीन या चार पार्ट है इसके। फर्स्ट पार्ट कर रहे देखो पहले, ठीक है ना, बाकी पार्ट ऐसे ही है, मतलब चार क्वेश्चन है इसके। एक पहला मेन स्टेटमेंट है, उस गोले का समीकरण ज्ञात कीजिए, जो पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, चार क्वेश्चन है इसके। पहला देखो, जो फर्स्ट वन माइनस थ्री और फोर, वन माइनस फाइव और टू तथा वन माइनस थ्री और जीरो से गुजरे, से गुजरे तथा, तथा जिसका केंद्र, तथा जिसका केंद्र समतल x plus y plus z equal to zero पर स्थित हो, ये क्वेश्चन है, देखो क्या कह रहा है, देखो समझो, उस गोले का समीकरण ज्ञात कीजिए जो one minus three four, one minus five two, one minus three zero से गुजरे, इन तीनों पॉइंट से गुजरे, तथा जिसका केंद्र समतल X Y Z equal to zero पर स्थित हो। जैसे समझो, जैसे ये समतल है, ठीक है, ये समतल की इक्वेशन है X plus Y plus Z equal to zero. तो इसका जो सर्कल का केंद्र है, गोले का समीकरण, वो इस सर्कल से पास हुई, ठीक है। ये तो हो गया, ये सेंटर इस समतल से पास हो रहे और तीन पॉइंट दे रखे, एक दो और तीन। एक पॉइंट है वन माइनस थ्री फोर, एक पॉइंट है वन माइनस फाइव और टू, और एक पॉइंट है वन माइनस थ्री और जीरो। ये तीन पॉइंट है, देखो एक दो और तीन पॉइंट, समझ में आया? तो ये तो ऐसे है ये। तो इस गोले का समीकरण ज्ञात करना हमारे को। ये जो गोला है जो इस समतल, किस समतल से पास होता है, x plus Y plus Z equal to zero से, और किन पॉइंट पे, तीन पॉइंट पे वो है ये, इससे डिस्टेंस सबकी इक्वल है, इन तीन पॉइंट से पास होता है ये गोला। तो इस गोले का समीकरण ज्ञात करना है। इसका स्क्रीनशॉट ले लो, फिर आगे देखो सॉल्यूशन करते हैं इसका। ले ले स्क्रीनशॉट, देखो सॉल्यूशन देखो, अब क्वेश्चन को मिटा रहा हूँ, देखो सॉल्यूशन बड़ा है इसलिए क्वेश्चन समझ में आएगा होगा, डायग्राम भी देख लिया तुम क्वेश्चन तो समझते रहना। देखो देखो समझो क्या है सॉल्यूशन, देखो क्या सॉल्यूशन है। माना गोले का, माना गोले का व्यापक समीकरण निम्न है। माना गोले का व्यापक समीकरण निम्न है, क्या है देखो, X square plus Y square plus Z square two U X two V Y two W Z Minus D equal to zero. माना गोले का व्यापक समीकरण, जो गोले का समीकरण बनाना ना उसके लिए मैंने मान लिया कि व्यापक समीकरण इससे बनाएंगे, मतलब गोले का समीकरण, ये व्यापक समीकरण मतलब इसमें u v x y z की वैल्यू रख देंगे तो मेरे पास गोले का समीकरण आ जाएगा कि यू वी डब्ल्यू की वैल्यू रख देंगे तो ठीक है। देखो आगे देखो, <clears throat> यह गोला, यह गोला, गोले का समीकरण तो बनाएंगे, मान लिया मैंने ये वही गोला है जिसका अपन समीकरण बना रहे हैं। तो ये गोला, यह गोला किस किस बिंदु से पास होता है, वन माइनस थ्री और फोर, वन माइनस फाइव और टू तथा वन माइनस थ्री और जीरो से गुजरता है। अतः देखो ये गोले का समीकरण है, इससे हम वो गोले का समीकरण बनाएंगे तो ये व्यापक समीकरण है। मान लीजिए कि ये वही गोला है जिसका हम समीकरण बना रहे हैं, तो ये गोले का समीकरण, यह गोला वन माइनस थ्री फोर से, वन माइनस फाइव टू से, वन माइनस थ्री जीरो से गुजरता है। अभी मैंने समझाया था यही गोला है वो, ठीक है। इसके तीन पॉइंट है, एक दो और तीन। और मैंने बताया भी था कि पी पॉइंट होता है जिसकी वैल्यू एक्स वाई जेड होती है, ठीक है। इसका मतलब ये जो वैल्यू है ये एक्स वाई जेड की वैल्यू है, तो ये वैल्यू हम क्या करेंगे, इसे पुट करेंगे एक्स वाई जेड की जगह और इक्वेशन बनाएंगे। देखो क्या हो जाएगा, तो इक्वेशन बन जाएगी। देखो <clears throat> क्या बनेगी, एक्स की जगह वन रखेंगे तो वन, वाई की जगह थ्री रखेंगे तो माइनस थ्री का होल स्क्वायर। देखो वन का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर, फोर का स्क्वायर माइनस टू you और माइनस, यहाँ तो प्लस आएगा, माइनस टू वी, वाई की जगह माइनस थ्री तो सिक्स वी प्लस जेड की जगह फोर तो eight W minus D equal to zero. ये सेकंड इक्वेशन, इसको पहले करेंगे पूरा सॉल्व, उसके बाद करेंगे सेकंड इक्वेशन, है ना। क्या आ जाएगा देखो, वन का स्क्वायर वन, थ्री का square nine, ten, sixteen, sixteen ten twenty six. क्या बनेगा देखो, two U six V eight W minus D equal to, यह है ट्वेंटी सिक्स, उधर जाएगा तो माइनस का ट्वेंटी सिक्स, ये सेकंड इस पॉइंट से पास करा दिए इस गोले के समीकरण को, अब इस पॉइंट से पास कराएँगे, मूव कर रहा है, ये सेंटर हो गया, इसे मूव कर रहा है, इस पॉइंट से पास करा दिया, अब इस पॉइंट से पास कराएँगे, फिर इस पॉइंट से पास कराएँगे <clears throat> और उस पर वैल्यू निकाल लेंगे गोले के समीकरण की। अरे हर पॉइंट पे गोले का समीकरण आएगा ही, आएगा सेम ही, मगर अलग अलग पॉइंट के लिए, ठीक है। देखो ये हो गया, ऐसे ये रखेंगे, देखो वन का स्क्वायर, फाइव का square twenty five plus twenty six और टू का स्क्वायर फोर, तो ट्वेंटी नाइन, तो माइनस का ट्वेंटी नाइन, ठीक है, गलत है। वन का twenty five, four, twenty, twenty nine, thirty हो जाएगा। और क्या जाएगा देखो <clears throat> टू you x की जगह वन, तो टू you minus है फाइव टू जो टेन we, to रखेंगे तो four W minus D equal to thirty, ठीक है। और ये गड़बड़ हो रही है कि यहाँ पे फॉर्मूले में प्लस डी होता है। आ गया था समझ में? थर्ड इक्वेशन क्या बनेगी देखो, ये पॉइंट रखेंगे, वन का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर नाइन प्लस टेन, तो माइनस का टेन, फोर्थ इक्वेशन। और इधर क्या आ जाएगा वन यानी two U minus six V plus W आएगा नहीं, D equal to minus ten. आ गया समझ में? समझ में आया नहीं है? आ गया? ये बन गई तीन इक्वेशन। अब क्या करेंगे, हम इन तीनों इक्वेशन को सॉल्व करेंगे एलिमिनेशन मेथड से। पहले यू को एलिमिनेट करेंगे दो इक्वेशन से, इन दोनों इक्वेशन से यू को एलिमिनेट करेंगे, वी और डब्ल्यू बचेगा, इन दोनों इक्वेशन से जो बनेगी उनसे डब्ल्यू को एलिमिनेट करेंगे तो वी और डी बचेगा, इसमें वी और डी बचेगा, दोनों को सॉल्व करेंगे, वी की वैल्यू आएगी, फिर यू की वैल्यू आएगी। ये तुम्हारा खुद को करना है, ठीक है, ये सारा सॉल्यूशन खुद को करना है। एलिमिनेशन मेथड जो क्या बोलते हैं उसको, एलिमिनेशन मेथड का मतलब उसको हटाना। एलिमिनेशन मेथड हिंदी में क्या बोलते हैं? एलिमिनेशन मेथड होता है, एक क्रॉस सेक्शन मेथड होता है। एलिमिनेशन मेथड यानी उसको विलुप, विलोपन विधि। कौन सी विलोपन विधि? विलोपन विधि, विलोप करना यानी हटाना। उससे तुम्हारा खुद को करना है। उससे क्या होगा देखो, <clears throat> देखो आगे, देखो आगे यहाँ तक आगे, इससे तो वो बाद में करेंगे। आगे देखो गोले फर्स्ट को, ये गोले का समीकरण है, अभी किससे पास हो रहा है? समतल से, ठीक है। और समतल से पास हो रहा है, इसका मतलब जो सेंटर है वो क्या है? समतल पर ही है। समतल पर है तो सेंटर की वैल्यू क्या होती है? Minus U minus V minus W, वो भी इसके अंदर रख देंगे। देखो गोले फर्स्ट का केंद्र minus U minus V minus W, समतल x plus Y plus Z equal to zero पर स्थित है। अतः अब देखो ये ये सर ये सेंटर जो है वो इस समतल पे स्थित है, हाँ या ना? तो ये सेंटर समतल पे स्थित, समतल की इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा नहीं करेगा? अरे मैं अपने घर में रह रहा हूँ तो मैं अपने घर में तभी रहूँगा ना जब सबको सेटिस्फाई रखूँगा, खुश रखूँगा। ये पॉइंट जो है वो समतल के अंदर है, समतल में तो समतल की इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा। और ये पॉइंट क्या है? सेंटर। सेंटर क्या होता है इस गोले के समीकरण के लिए? Minus U minus V minus W, जो कि समतल पर स्थित है। इसका मतलब क्या हो गया? देखो रख देंगे एक्स वाई जेड की जगह minus U minus V minus W equal to zero. इससे क्या बन जाएगा? U plus V plus W equal to zero. आई नहीं समझ में ये? तो ये आ गया समीकरण नंबर पाँच। समझ में? यहाँ से u की वैल्यू निकालेंगे, वी डब्ल्यू इसमें रख देंगे, ठीक है, वी डब्ल्यू में बन जाएगी, यहाँ से u की जगह ये भी वी डब्ल्यू बन जाएगी, ठीक है। उसके बाद वी डब्ल्यू बन जाएगी, फिर v को एलिमिनेट करेंगे, यहाँ से u की वैल्यू इसमें रख दूँगा तो w और d में बन जाएगी इक्वेशन, ऊपर भी w और d में बन जाएगी। सॉल्व करेंगे एलिमिनेशन, विलोपन विधि से सॉल्व करते जाएँगे इसको। विलोपन विधि सॉल्व करने के बाद u, v, w और d की वैल्यू आएगी जो तुम्हारे को खुद को निकालनी है, ठीक है। कैलकुलेशन है, तुमको रफली करनी है, लिखना नहीं हो कैलकुलेशन, तुमको इनको रफली करना है। रफली करने के बाद उसके जो आंसर आएँगे यू वी डब्ल्यू के, वो यहाँ रखने हैं। क्यों रखने हैं? क्योंकि मेरे को इसको पुट करने हैं। इक्वेशन जो गोले का समीकरण बनेगा उसमें एक्स वाई जेड तो आई गई, तो पॉइंट क्या है? यू वी डब्ल्यू डी की वैल्यू चाहिए हमारे को, तो वो इनसे सॉल्व होगी आएगी, ठीक है। क्या लिखेंगे देखो, <clears throat> मैं लिख देता हूँ क्या क्या करना पड़ेगा। देखो समीकरण इधर लिख रहा हूँ, समीकरण दो से, समीकरण दो में से में से समीकरण तीन को घटाने पर, देखो समीकरण दो में से समीकरण तीन को घटाने पर, यह समीकरण दो, इसमें समीकरण तीन को घटा दिया, टू you से टू you cancel, बाकी आ जाएगा। देखो मैं लिख देता हूँ क्या आएगा, क्या आएगा, four V four W minus four equal to zero. ऐसे देखो समीकरण तीन में से समीकरण तीन में से समीकरण चार, समीकरण तीन में से समीकरण चार को घटाने पर, समीकरण तीन में से समीकरण चार को घटाने पर क्या आ जाएगा, देखो माइनस का four V plus four W plus twenty equal to zero. यहाँ से मुझे आराम से v की वैल्यू, v से v cancel, w की वैल्यू आ जाएगी यहाँ से, ठीक है। दोनों को सॉल्व कर लेंगे, दोनों को सॉल्व कर लेंगे तो क्या आ जाएगी, v की वैल्यू तो आ जाएगी, यदि माइनस करूंगा तो ये कैंसिल नहीं होंगे, ये कैंसिल हो जाएंगे, प्लस करूंगा तो ये कैंसिल हो जाएंगे, ये नहीं होंगे, तो v की वैल्यू तो आ जाएगी मेरे पास थ्री और w की वैल्यू आ जाएगी मेरे पास माइनस टू, हाँ या ना, v की वैल्यू थ्री और w की वैल्यू माइनस टू, ये v और w की वैल्यू यहाँ रख दूंगा, v तथा w का मान का मान समीकरण समीकरण पांच में रखने पर, देखो v तथा w का मान समीकरण पांच में रखने पर क्या हो जाएगा, देखो u v की वैल्यू थ्री, w की value minus two equal to zero, तो यहां से u की वैल्यू आ जाएगी माइनस वन। अगर इनमें से कोई भी समीकरण में u v w की वैल्यू रख दो, d की वैल्यू आ जाएगी, हाँ या ना। मैं क्या लिखूँ, देखो समीकरण दो में u v w का मान रखने पर d equal to मेरे पास आ जाएगा क्या, टेन। D equal to मेरे पास क्या आ जाएगा, टेन। समझ में आया ना, ये आया समझ में ये, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट ले लो, फिर उसके बाद मैं इसको दोबारा बताता हूँ। देखो ले लिया स्क्रीनशॉट। देखो दोबारा समझा रहा हूं। माना गोले का व्यापक समीकरण निम्न है, ये गोले का व्यापक समीकरण है, इससे मुझे उस गोले का समीकरण बनाना है जिस जो कि इस समतल से तो पास होता है और इन तीन पॉइंट से पास होता है, एक दो तीन पॉइंट से। P मान लो, ये Q मान लो, ये R मान लो, उस पर ये P point, ये Q point और ये R point. ठीक है, देखो तो ये ये हो गया व्यापक समीकरण जो कि तुम पढ़ चुके हो। यह गोला, इससे बना रहा हूं मैं गोले का समीकरण, व्यापक समीकरण से ही गोले का समीकरण बनाएंगे। तो क्या बोला, यह गोला one minus three four one minus five two तथा वन माइनस थ्री और जीरो से गुजरता है। अतः अब ये वैल्यू है एक्स वाई जेड की, एक्स वाई जेड की, एक्स वाई जेड की, अतः गुजरता है। अतः ये तीन पॉइंट है ना, इसमें रख दूंगा। देखो वन का स्क्वायर माइनस थ्री का स्क्वायर फोर का square two U one two V minus three two W four plus D equal to zero. इससे इक्वेशन बन गई। इनका स्क्वायर किया, वन का स्क्वायर माइनस थ्री का स्क्वायर फोर का स्क्वायर ट्वेंटी सिक्स आएगा। ट्वेंटी सिक्स को ले जाके उधर रख दिया, माइनस का ट्वेंटी सिक्स हो गया। ऐसे ही ये वाला पॉइंट इसमें रख दिया तो ये इक्वेशन बन गई। ऐसे ही ये वाला पॉइंट इसमें रख दिया तो ये इक्वेशन बन गई। ठीक है, आगे क्या बोला उसने, आगे बोला गोले फर्स्ट का केंद्र, ये गोला फर्स्ट है, व्यापक समीकरण है, इसका केंद्र हमने क्या माना था, alpha equal to minus U, beta equal to minus V और gamma equal to minus W, ये इसका केंद्र है। और ये केंद्र कहाँ पर स्थित है, समतल में। समतल क्या था, X Y Z equal to zero, यही था। समतल क्या था हमारे पास, X plus Y plus Z equal to zero पर स्थित है। अतः अतः क्या हो जाएगा, ये पॉइंट है तो ये पॉइंट ये समतल के समीकरण को संतुष्ट करेंगे। तो देखो माइनस का you minus का we minus का W equal to zero, minus common ले लिया तो u plus v plus W equal to zero, minus zero में चला गया। अब इनको सॉल्व करके मुझे चाहिए गोले का समीकरण, और गोले का समीकरण है यू वी डब्ल्यू डी की वैल्यू चाहिए, वो निकालेंगे इनको सॉल्व करके। क्या किया देखो, सेकंड वाले में से थर्ड वाला घटा दिया, ये इक्वेशन बन गई। थर्ड वाले में से फोर्थ वाला घटा दिया, ये इक्वेशन बन गई। इन दोनों को एक बार जोड़ लिया, जोड़ा तो डब्ल्यू की वैल्यू आ गई और घटाया तो वी की वैल्यू आ गई। ये वी और डब्ल्यू की वैल्यू कहाँ रख दी, इस इक्वेशन में रख दी, वो मैंने सॉल्व करके बता दी। देखो you we की वैल्यू थ्री, डब्ल्यू की वैल्यू माइनस टू, वन बचेगा माइनस का वन। यू वी डब्ल्यू की वैल्यू आ गई, वो वैल्यू मैंने रख दी कोई भी इक्वेशन में, इसमें रख दी फर्स्ट वाली में, तो मेरे पास डी की वैल्यू आ गई। आगे समझ में ये, अब मुझे यही वैल्यू चाहिए थी। अब क्या करना है, बस गोले का समीकरण बनाना है। देखो ऊपर देखो, समझो बिठा दो इसको, देखो तो देखो, अतः अतः गोले का अभिष्ट, अतः गोले का अभिष्ट समीकरण, अतः गोले का अभिष्ट समीकरण, अतः गोले का अभिष्ट समीकरण देखो क्या होगा, X square Y square Z square two, U की value minus one, X plus two, V की वैल्यू थ्री, वाई टू, डब्ल्यू की वैल्यू माइनस टू, जेड और डी की value minus one equal to zero. इसमें रख दी, रख दिया तो इक्वेशन क्या बन गई देखो, तो इक्वेशन क्या बन गई देखो, गोले की अभिष्ट equation X square Y square Z square minus two X plus six Y minus four Z minus one equal to zero. ये आ गया आंसर गोले का अभिष्ट समीकरण। और है ना डी की वैल्यू जो है टेन आई थी, वो भी प्लस की, मैंने वन पता नहीं कहाँ देख ली, डी की वैल्यू प्लस की टेन, प्लस का टेन, तो ये बनेगी इक्वेशन इक्वल टू जीरो। बिल्कुल सही आ रही है जी, आ गया समझ में। ये बन गया गोले का समीकरण। इसका स्क्रीनशॉट ले लो, फिर आगे चलते देखो।
आगे समझ में ये, ठीक है। इस क्लास में हम इतना ही करेंगे क्योंकि अगला जो क्वेश्चन है वो थोड़ा लेंदी है और यदि इस क्लास में रहेगा वो कंटिन्यू तो वो क्लास क्या हो जाएगी, थोड़ा लंबी हो जाएगी, तो उस अगले क्वेश्चन को हम अगली क्लास में करेंगे, ठीक है। इस क्लास में इतना ही, धन्यवाद, थैंक यू।